Himachal mains current affairs के सीरीज में आज हमारा फोर्थ लेक्चर है और आज के सेशन में हम डिस्कस करने वाले हैं दो चीजें, सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी को और ई रूपी को। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी की, कि हमने क्यों लिया ये न्यूज में, क्यों चीज क्या क्या था ये न्यूज में, क्या इसका कॉन्टेक्स्ट था। तो सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी को हम डिस्कस कर रहे हैं क्योंकि जो हमारा सेंट्रल बैंक है आरबीआई, उसने कहा है they are deliberating on the strategy to implement central bank digital currency. वो चाह रहे हैं कि हमारी भी डिजिटल करेंसी आए और उसकी स्ट्रेटेजी की उसको कैसे इंप्लीमेंट किया जाए, अभी हम उस पर डेलिबरेशंस कर रहे हैं। तो इसलिए ये चीज जो है वो न्यूज में थी और इसीलिए जो है हम आज के इस सेशन में इसको डिस्कस कर रहे हैं। सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी आखिर है क्या? तो दोस्तों सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी तो बाद में समझेंगे, पहले ये समझने की कोशिश कीजिए कि करेंसी क्या होती है। करेंसी क्या है? Currency is form of money, money that is issued exclusively by the government. यहां गवर्नमेंट का मतलब है जिसको गवर्नमेंट ने ये जिम्मेदारी सौंपी है, यानी कि आपका जो भी सेंट्रल बैंक है, जैसे इंडिया में आरबीआई। तो जो भी मनी इश्यू होता है बाय दी सेंट्रल गवर्नमेंट या फिर by the central bank, that is RBI, that is a currency. और करेंसी किस फॉर्म में होती है? अभी अभी आप देखते हैं कि कैश की फॉर्म में है, कि नोट्स हैं और कॉइन्स हैं, है ना। फिजिकल फॉर्म आपने देखी है कि आपके 500 का नोट, 200 का नोट या 2000 का नोट है, ये कॉइन्स है, सिक्के हैं। तो ये क्या है? ये ये करेंसी है। और हमारी करेंसी क्या है? रुपी। तो ये कैश की फॉर्म में देखें, अभी तक आपने फिजिकल फॉर्म में देखे हैं। तो अभी सेंट्रल बैंक क्या करने जा रहा है? Central bank digital currency launch करने जा रहा है। तो वो क्या होगा? It will be exactly similar except that it will be in a digital form. वो बिल्कुल सेम होगा, उसका जो कॉन्सेप्ट है वो बिल्कुल सेम होगा। जैसे जो आपकी करेंसी लीगल टेंडर है, लीगल टेंडर का मतलब क्या है कि सरकार इसकी गारंटी देती है कि 500 का अगर नोट है तो अगर आप 500 का नोट आरबीआई के पास लेकर जाएंगे तो आपको वो बदले में 500 रुपए की कोई चीज देंगे जिसकी वर्थ 500 रुपए होगी। तो लीगल टेंडर का मतलब क्या है कि एक गवर्नमेंट की गारंटी है और इसकी वजह से कोई भी जो है इस ट्रांजैक्शन को, आप कोई ट्रांजैक्शन करते हैं तो वो 500 का नोट लेने से मना नहीं कर सकता है, वो हर ट्रांजैक्शन के लिए एक्सेप्टेबल होगा।
तो इसी तरह ये जो डिजिटल करेंसी होगी, ये क्या होगी? बिल्कुल सेम होगी। जो आपकी अभी करेंसी है, जो कि आप नोट्स देखते हैं, वो बिल्कुल सेम होगा। बट वो क्या होगा? एक डिजिटल फॉर्म में होगा, बल्कि फ़िज़िकल फॉर्म में नहीं होगा। डिजिटल फॉर्म में होगा। बाकी वो भी लीगल टेंडर होगा, गवर्नमेंट उस पर भी गारंटी देगी, उसको भी आप ट्रांजैक्शन के लिए, एक्सचेंज के लिए, कोई चीज खरीदने के लिए आप यूज कर सकते हैं, but it will be in the digital form. तो ये क्या होगा? एक कहना चाहिए एक डिजिटल रुपी होगा। और ये किस पे बेस्ड होगा? It will be based on blockchain technology. जिस टेक्नोलॉजी का यूज क्रिप्टो करेंसी जैसे कि बिटकॉइंस कर रही है, उसी टेक्नोलॉजी का यूज जो है वो डिजिटल करेंसी भी करेगी, वो भी ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का यूज करेगी। बस इसका जो कहना चाहिए, इसका जो शेप होगी या जिसकी विजिबिलिटी होगी वो डिजिटल फॉर्म में होगी, आप इसको छूकर नहीं देख पाएँगे बस। बाकी जो सारे फंक्शंस हैं, बाकी जो कंसेप्चुअल चीजें हैं वो सेम रहेंगी जो एक नॉर्मल करेंसी की होती है या फिर फिजिकल करेंसी की होती है। सेंट्रल बैंक्स ऐसा क्यों कर रहे हैं कि वो डिजिटल करेंसी के पीछे पड़े हुए हैं? हर सेंट्रल बैंक, सिर्फ इंडिया का नहीं बल्कि जो बाकी डेवलप्ड कंट्रीज हैं वहाँ पर भी बड़ा जोर शोर से चल रहा है कि डिजिटल करेंसी हमें लॉन्च करनी चाहिए। तो आखिर ऐसा क्यों कर रहे हैं? देखिए, इसके पीछे मेन जो कारण है वो है crypto currencies. Crypto currencies like bitcoin. अब ये बिटकॉइन, क्रिप्टो करेंसीज, ये देखिए इनके कॉन्सेप्ट को थोड़ा समझने की कोशिश कीजिए। ये जो क्रिप्टो करेंसीज हैं ये कोई सेंट्रल बैंक जो है वो इशू नहीं कर रहा है। जो बिटकॉइन है उसके लिए कोई कोई आरबीआई नहीं है, कोई फेडरल रिजर्व नहीं है जो कि इनको इशू करता है। They are produced anonymously, उसके पीछे कोई सेंट्रल अथॉरिटी नहीं है। वो क्या होगा कि आपको कोई गारंटी नहीं मिलेगी। अब कोई गारंटी नहीं है कि मान लीजिए आज आपके बिटकॉइन का जो भी रेट है, मान लीजिए एक बिटकॉइन सौ रुपए का है, तो उस जो बिटकॉइन के पीछे जो आप वर्थ बता रहे हैं सौ रुपए, कल के दिन को अगर जो है उसकी डिमांड कम हो जाए या वो बिटकॉइन जो है वो ना चल पाए, लोग उसको ट्रांजैक्शन के लिए यूज करना छोड़ दें, तो उसकी कोई वैल्यू नहीं नहीं रहेगी। अगर आप किसी को जाकर के देंगे कि लो एक बिटकॉइन मेरे पास है, आप मुझे इसके बदले में सौ रुपए दे दो, कोई नहीं देगा आपको, क्योंकि उसकी कोई इसके पीछे किसी की कोई गारंटी नहीं है, कोई रिजर्व बैंक नहीं खड़ा है उसके पीछे जो कि गारंटी दे सके। जो दूसरी चीज है वो ये क्या है, ये है कि जो भी क्रिप्टो करेंसीज हैं can be produced to a limited extent.
जैसे कि फिजिकल गोल्ड है या कोई रेयर अर्थ मटेरियल है, है ना, जिसकी डिमांड तो बहुत है, बट आप उसको इतना ऐसा नहीं हो सकता कि जितनी मर्जी उतना निकाल लो भाई, एक उसकी लिमिटेड अवेलेबिलिटी है अर्थ के अंदर, तो आप उतना ही उसको निकाल सकते हो। लेकिन डिमांड बहुत ज्यादा है तो उसके प्राइसेस बहुत हाई होंगे। इसी तरह क्रिप्टो करेंसीज की आज डिमांड है, आज बिटकॉइन जो चल रहा है लोग उसको डिमांड कर रहे हैं कि हमें भी बिटकॉइन चाहिए, वो उसको ट्रांजेक्शन के लिए यूज भी करने लग गए हैं। बट जो क्रिप्टो करेंसीज हैं या जो बिटकॉइंस हैं वो लिमिटेड ही प्रोड्यूस हो सकते हैं, लिमिटेड ही माइन हो सकते हैं। ऐसा नहीं कि अनलिमिटेड बिटकॉइन जो है वो इश्यू किए जा सकते हैं, जितनी भी डिमांड हो उसको पूरा करने के लिए हम कितनी भी बिटकॉइन जो है वो इश्यू कर सकते हैं, ऐसा नहीं है, वो लिमिटेड ही प्रोड्यूस हो सकते हैं। और जब डिमांड ज्यादा है और प्रोडक्शन कम है तो क्या है, आज के दिन पे तो रेट क्या है वो हाई होंगे क्योंकि डिमांड ज्यादा है, प्रोडक्शन कम है। बट कल के दिन को अगर ऐसा हो कि बिटकॉइंस की जो डिमांड है वो कम हो जाए या लोग उसको ट्रांजैक्शन के लिए एक्सेप्ट करना बंद कर दें, तो इस बिटकॉइन की कोई वैल्यू नहीं रहेगी और जो इसके रेट है वो क्रैश हो सकते हैं। तो इसकी वजह से क्या हो रहा है कि आप देखिए आज हाई है कल लो हो सकते हैं, तो एक तरह से बहुत अनसर्टेनिटी है फाइनेंशियल सिस्टम में। तीसरा, जो क्रिप्टो करेंसीज हैं can be used for illegal transactions, क्योंकि अभी क्या कर रहा है कोई सेंट्रल बैंक इसको इशू नहीं कर रहा है, इसको ट्रेस करना मुश्किल है, ये एंड टू एंड एनक्रिप्टेड होती है, तो ये इसका यूज क्या क्या जा सकता है, टेररिस्ट फंडिंग के लिए यूज हो सकता है, मनी लॉन्ड्रिंग के लिए यूज हो सकता है, ड्रग्स जो को खरीदने बेचने के लिए यूज हो सकता है। तो ये सारे जो ड्रॉबैक्स हैं क्रिप्टो करेंसीज के, तो इसको दूर करने के लिए सरकार जो है अपनी एक डिजिटल करेंसी लाना चाहती है, जिससे जो लोगों की डिमांड है या जो लोग कहना चाहिए एक लोगों को एक फील आनी चाहिए कि हमारे पास भी डिजिटल करेंसी है या हमारे पास भी डिजिटल करेंसी होनी चाहिए, उसको दूर करने के लिए सरकार जो है इस डिजिटल करेंसी को इश्यू कर रही है, क्योंकि ये जो क्रिप्टो करेंसीज हैं ये फाइनेंशियल सिस्टम को बहुत ही अनस्टेबल बना सकती है। Financial system becomes unstable. In crypto currencies की वजह से फाइनेंशियल सिस्टम क्या बन जाता है, अनस्टेबल हो सकता है। तो सेंट्रल बैंक्स क्या सोच रहे हैं कि स्टेबिलिटी भी बनी रहे और साथ में जो लोगों की डिमांड है डिजिटल करेंसी की वो भी पूरा हो जाए, इसलिए they are hellbent on issuing digital currencies. But digital currency सिर्फ ऐसा नहीं है कि सिर्फ क्रिप्टो करेंसी की वजह से आ रही है, इसके बहुत सारे और भी एडवांटेजेस हैं। क्या क्या एडवांटेजेस है? पहला है रिड्यूस सेटलमेंट रिस्क। अभी आप चेक देते हैं, डीडी देते हैं, तो वो एक बैंक से दूसरे बैंक में जाता है, वो उसको प्रोसेस करते हैं, देखते हैं, सेटलमेंट होता है, है ना। तो इस डिजिटल करेंसी आने के बाद क्या होगा कि आपने एक क्लिक किया और पैसा ट्रांसफर, मतलब डिजिटली पैसा ट्रांसफर हो जाएगा, डिजिटली रुपी पहुंच जाएंगे, तो कोई सेटलमेंट रिस्क नहीं होगा, कोई सेटलमेंट में डिले नहीं होगा। इट विल बी लाइक कि आपने किसी को कैश ही दिया है, बस वो कैश किसकी फॉर्म में है, डिजिटल फॉर्म में है। जैसे आपको डिजिटल कॉइन्स दे दिए जाएँ, डिजिटल रुपी दे दिया जाएगा। इसी तरह से कि मैंने आपसे कोई चीज खरीदी तो मैं आपको आ, आ, अपने फोन से जो है आपको डिजिटल जो है करेंसी मैं आपको दे दूँगा, मैं आपको डिजिटल रुपी दे दूँगा। It is as good as कि मैंने आपको कैश दे दिया। तो इसके लिए आपको किसी ऐप की जरूरत नहीं पड़ेगी, आपको किसी कार्ड की जरूरत नहीं पड़ेगी, आपका सेटलमेंट रिस्क जो है वो बहुत रिड्यूस हो जाएगा। Second is globalization of payment system. अब आप मान लीजिए आप एक एक्सपोर्टर हैं या इंपोर्टर हैं, मान लीजिए आपने यूएसए से कोई चीज इंपोर्ट करी है, अब आपको जो है उस एक्सपोर्टर को पैसे देने हैं, तो आप क्या करेंगे? आप क्या करते हैं कि आप लेटर ऑफ क्रेडिट बनवाते हैं या अपने बैंक के थ्रू ट्रांसफर्स करते हैं, उसमें प्रोसेस में पूरा टाइम लगता है। तो अभी क्या हो, हो जाएगा कि आपने जो है डिजिटल डॉलर्स जो है वो आप जो है उसके अकाउंट में ट्रांसफर कर देंगे, तो ना तो आपको किसी बैंक की जरूरत पड़ेगी, ना वहाँ पे फेडरल रिजर्व कहीं पिक्चर में आएगा, रियल टाइम में सेटलमेंट होगा और जो आपकी कॉस्ट है वो भी रिड्यूस होगी सेटलमेंट के लिए। तो क्या होगा कि आपने कोई चीज इंपोर्ट करी, आपने डिजिटल डॉलर जो है वो सेंड कर दिए उस एक्सपोर्टर के अकाउंट में, तो क्या होगा, आपका पेमेंट देखिए कितना फास्टर हो गया, आपको किसी बैंक की जरूरत नहीं पड़ी बीच में। आपने क्या करा, एक तरह से अगर आप मान लीजिए फिजिकल लेते कि ये लो डॉलर और मुझे माल दे दो, इसी तरह से क्या किया आपने बैठे बैठे घर पे बैठे बैठे डिजिटली जो है डॉलर्स उसके अकाउंट में ट्रांसफर कर दिए। रिड्यूस यूज ऑफ कैश। अब जैसे हमारे यहाँ है, हमारे यहाँ जो कैश सर्कुलेशन है वो बहुत ज्यादा है, तो सेंट्रल बैंक जो है डिजिटल करेंसी को इशू करने के बाद उनकी सोच ये है कि जो कैश सर्कुलेशन में है उसको रिड्यूस किया जा सकता है। तो जो ब्लैक मनी जनरेट होता है कैश की वजह से, हम चीजों को छुपा सकते हैं कैश में तो आराम से, हमने क्या चीज कहाँ से खरीदी कैसे खरीदी उसका हमारे पास ब्यूरो नहीं रहता है, उसको ट्रेस करना मुश्किल होता है। बट जब आप डिजिटल करेंसी का यूज करेंगे, डिजिटली पेमेंट करेंगे, तो वो ब्लैक मनी का जो है जनरेशन वो भी कम होगा, जो कैश सर्कुलेशन करना पड़ता है सेंट्रल बैंक को वो भी कम हो जाएगा, उनकी भी जो कॉस्ट है वो कम हो जाएगी। हायर सिग्नोरेज, सिग्नोरेज का मतलब क्या होता है, जो रिटर्न सेंट्रल बैंक जनरेट करता है from the difference between the cost of production of currency and the sale at face value to commercial banks. कहने का मतलब क्या है कि मान लीजिए जैसे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है, उसने 500 का नोट जो है वो प्रिंट किया, तो उसकी जो प्रिंटिंग में ट्रांसपोर्टेशन में जो भी कॉस्ट आई है वो मान लीजिए पांच रुपए या दस रुपए है, बट सेंट्रल बैंक जो है कमर्शियल बैंक को किस रेट पे देगा, उसकी फेस वैल्यू क्या है पांच सौ रुपए। तो सिग्नोरेज क्या हो गया कि पांच सौ रुपए में से अगर आप दस रुपए घटाएं तो चार सौ नब्बे रुपए क्या है सिग्नोरेज है, है ना, उसका रिटर्न है जो कि उसने इस करेंसी को प्रिंट करने में और ट्रांसपोर्टेशन के बाद जो है वो कमाया है। अब अगर डिजिटल फॉर्म में होगा और डिजिटली उसको ट्रांसफर करने होंगे कमर्शियल बैंक्स को, तो उसकी जो कॉस्ट है प्रिंटिंग की वो भी बच जाएगी, ट्रांसपोर्टेशन की भी बच जाएगी, तो जो उसके लिए सिग्नोरेज है, जो उसका प्रॉफिट है, प्रॉफिट मार्जिन है, वो इंक्रीज हो जाएगा डिजिटल करेंसी के इश्यू होने के बाद। प्रोटेक्शन फ्रॉम वर्चुअल करेंसीज, जो ये भी बिटकॉइंस हैं या जो भी और भी जो इस तरह की क्रिप्टो करेंसीज या वर्चुअल करेंसीज आ रही हैं, उनकी वजह से जो वेरिएबिलिटी है फाइनेंशियल सिस्टम में या लोगों का जो पैसा डूबने के चांसेस हैं, भाई आज एक बिटकॉइन हो सकता है पांच हजार का मिल रहा हो, बट हो सकता है कल के दिन को उसकी कीमत पांच रुपए भी ना रहे, तो लोगों ने जिन्होंने इसमें इन्वेस्ट किया है, जिन्होंने इसको खरीद के रख लिया है, उनका पैसा डूब सकता है। तो लोगों को उस सिचुएशन से बचाने के लिए जो है डिजिटल करेंसी बहुत यूजफुल होगी, क्योंकि डिजिटल करेंसी के पीछे सेंट्रल बैंक की गारंटी होगी जो कि कोई वर्चुअल करेंसी नहीं देती है। अदर बेनिफिट्स क्या होंगे, जैसे हमने देखा जो ट्रांजैक्शंस है वो फास्टर होंगे, जो कॉस्ट है ट्रांजैक्शन की वो भी रिड्यूस होगी, सेटलमेंट टाइम जो है वो बहुत हद तक रिड्यूस हो जाएगा, कोई रहेगा ही नहीं, बल्कि रियल टाइम सेटलमेंट हो रहा है। तो ये सारे बेनिफिट्स हैं एक डिजिटल करेंसी के। बट कुछ इश्यूज भी हैं, कुछ एप्रीहेंशंस भी हैं कि डिजिटल करेंसी कहां पर नुकसानदायक हो सकती है। तो पहला क्या है कि कॉस्ट ऑफ क्रेडिट। अब मान लीजिए बैंक्स कैसे क्रिएट करते हैं कि बैंक्स के पास कैश होता है, आप जो है कैश ले जाके डिपॉजिट करते हैं, बैंक्स उनके थ्रू क्रेडिट क्रिएशन करता है, लोन्स देता है लोगों को। अब मान लीजिए डिजिटल करेंसी जो है वो इश्यू हो गई है, तो जो बैंक्स के पास कैश डिपॉजिट होगा वो कम हो जाएगा। अब कैश डिपॉजिट उनके पास कम हो जाएगा, इसका मतलब क्या है, जो उनके पास पैसा है जिससे वो क्रेडिट क्रिएट कर सकते हैं, जिसके थ्रू वो लोन दे सकते हैं, वो कम हो जाएगा। अब जब पैसा कम है और डिमांड होगी लोन की, तो क्या होगा, जो कॉस्ट है क्रेडिट की वो बढ़ जाएगी, जो इंटरेस्ट रेट जिस पर बैंक्स लोन दे रहे थे वो बढ़ जाएंगे।
क्योंकि बैंक्स के पास अब पैसा कम होगा देने के लिए, क्रेडिट क्रिएट करने के लिए, लोन देने के लिए, तो जो कॉस्ट है क्रेडिट, क्रेडिट की वो इंक्रीज हो जाएगी, लोन लेना थोड़ा महँगा हो सकता है। Second is funding of economy. अब जैसे पहले पॉइंट से ही रिलेटेड है कि बैंक्स के पास पैसा कम हो गया है, अब बैंक्स जो है कम लोन दे सकते हैं, लेकिन अभी तो इंडिया एक डेवलपिंग कंट्री है, अभी हमें क्या जरूरत है, अभी हमें फंडिंग की जरूरत है। किसके लिए? इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए, सोशल बेनिफिट्स देने के लिए लोगों को। तो अगर इंफ्रास्ट्रक्चर आपको क्रिएट करना है तो आपको लोन देना पड़ेगा। लोन कहाँ से लेंगे? बैंक से लेते हैं। अब बैंक्स के पास जो है वो इतने पैसे नहीं है, तो वो हो सकता है कि बहुत बड़े लोन, हजारों करोड़ के लोन ना दे पाए, या दे पाए तो बहुत हाई इंटरेस्ट पे रेट पे दे पाए, तो वो हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएशन के लिए अच्छा नहीं होगा। तो जो फंडिंग है इकोनॉमी की वो कहीं ना कहीं इंपैक्ट हो सकती है डिजिटल करेंसी के इश्यू होने के बाद। थर्ड इज सर्वेलेंस. जैसे कि हमने देखा कि यहां पर क्या होगा, ट्रेसेबिलिटी होगी, आप ट्रेस कर पाओगे कि किसने कहां ट्रांजैक्शन किया, किस दिन किया, किस पर्पस के लिए किया। तो जो सर्वेलेंस है वो बढ़ सकता है कि भाई आप कहां घूमने जाते हो, आप किस जगह पे एक्सपेंडिचर कर रहे हो, पूरा एक डेटा जो है किसी कंपनी के पास या सेंट्रल बैंक के पास जो है होगा। तो सर्वेलेंस के चांसेस कि आपके ऊपर कोई जासूसी करे उसके चांसेस जो है वो बढ़ जाएंगे। साइबर सिक्योरिटी, अब डिजिटल फॉर्म में रखेंगे, करेंसी डिजिटल फॉर्म में होगी तो साइबर जो है सेफ्टी वो बहुत जरूरी है कि आपका जो पैसा है वो डिजिटल फॉर्म में सेफ रहे, ऐसा ना हो कि कोई आपका सिस्टम हैक कर ले और आपका सारा जो पैसा वो ले उड़े। तो साइबर सिक्योरिटी भी एक इश्यू है, हम रोज देखते हैं, रोज न्यूज़पेपर में पढ़ते हैं कि किस तरह के नए नए साइबर फ्रॉड्स आ रहे हैं। तो अगर उनको दूर नहीं किया गया, अगर हम साइबर सिक्योरिटी इंश्योर नहीं कर सकते हैं तो डिजिटल करेंसी बहुत नुकसानदायक हो सकती है और लोगों की सेविंग्स को उड़ाकर ले जा सकती है। जो नेक्स्ट टॉपिक है जिसको आज हम डिस्कस करेंगे दैट इज ई रूपी। इसका क्या कॉन्टेक्स्ट है, इसका क्या न्यूज आ रहा था, इसका ये आ रहा था कि प्राइम मिनिस्टर ने हैज लॉन्च्ड ई रूपी। अगस्त में उन्होंने ये ई रूपी लॉन्च किया था। ये ई रूपी है क्या चीज? ई रूपी एक कैशलेस एंड कॉन्टैक्टलेस, मतलब ना तो कैश का यूज होगा और नहीं ही कोई कॉन्टैक्ट रहेगा लेने वाले और देने वाले में, एक ऐसा डिजिटल इंस्ट्रूमेंट है फॉर पेमेंट। पेमेंट करने के लिए एक कैशलेस कॉन्टैक्टलेस डिजिटल इंस्ट्रूमेंट है। ये क्या होगा? ये पर्सन स्पेसिफिक होगा और पर्पस स्पेसिफिक होगा। ये डिजिटल इंस्ट्रूमेंट जिस पर्सन के पास है वही इसको यूज कर पाएगा और वो भी सिर्फ एक स्पेसिफिक पर्पस के लिए ही यूज कर पाएगा। Third, it is developed by the National Payment Corporation of India और यूपीआई प्लेटफॉर्म पर ही ये वर्क करता है।
अब ये ई रुपी जो है क्यों लाया गया या कैसे वर्क करता है उसको समझने की जरूरत है। देखिए ई रुपी क्या है, एक डिजिटल इंस्ट्रूमेंट हमने बता दिया कि एक डिजिटल इंस्ट्रूमेंट है पेमेंट के लिए, जिसको एक स्पेसिफिक पर्सन ही यूज कर सकता है जिसके पास ये है, और एक स्पेसिफिक पर्पस के लिए ही यूज कर पाएगा। तो इसको देखिए एक, जो है एक एग्जाम्पल से समझने की कोशिश करते हैं कि आप में से बहुत लोगों ने प्राइवेट सेक्टर में जॉब्स की होंगी, जैसे मैंने भी जॉब की है। तो उसमें क्या होता है कि मान लीजिए कंपनी जो है, कंपनी जनरली क्या प्रोवाइड करती है, फूड कूपन्स देती है। फूड कूपन्स देती है कि आप फूड कूपन का जो यूज करिए और जो भी आपका जो कैंपस है, जो फूड कोर्ट है, उसमें जो भी कॉन्ट्रैक्टर्स हैं उनसे आप फूड ले सकते हैं इस वाउचर को देके। तो वो फूड कूपन्स देती हैं। तो मान लीजिए फूड कूपन्स का क्या यूटिलिटी है, टू परचेज फूड। तो एक स्पेसिफिक पर्पस है। कंपनी ने किसको दिया, अपने एम्प्लॉइज को दिया। तो एम्प्लॉइज क्या है, इसके बेनिफिशियरीज हैं। कुछ बेनिफिट कंपनी देना चाहती थी, वो बेनिफिट किसकी फॉर्म में दिया उन्होंने, फूड कूपन्स के तौर पे दिया। तो कंपनी क्या होगी, आपकी स्पॉन्सर हो गई कि कंपनी ने आपको फूड कूपन दिए तो आप क्या हो गए, बेनिफिशियरी हो गए एम्प्लॉय। और कंपनी ने क्योंकि आपको फूड कूपन दिया है तो वो आपके स्पॉन्सर हो गए। क्या चीज के लिए दिया है, एक स्पेसिफिक पर्पस है कि आपको फूड परचेस करने के लिए दिया है। फूड आप किससे परचेस कर सकते हैं, आप सिर्फ जो फूड कॉन्ट्रैक्टर्स हैं ऑन कैंपस उनसे आप लेंगे। तो ये क्या, ये क्या हो गए, सर्विस प्रोवाइडर्स हो गए। ये कॉन्ट्रैक्टर्स क्या है, सर्विस प्रोवाइडर्स हैं। तो तीन पार्टी हो गई इसमें, एक स्पॉन्सर जो कि आपको बेनिफिट दे रही है, कौन बेनिफिट ले रहा है, बेनिफिशियरीज, और वो बेनिफिशियरीज क्या सर्विसेज ले रहे हैं, जिससे सर्विसेज ले रहे हैं वो सर्विस प्रोवाइडर्स। तो ये तीन पार्टीज हैं, स्पॉन्सर, बेनिफिशियरीज और सर्विस प्रोवाइडर। ये कैसे काम करता है कि कंपनी ने आपको फूड कूपन दिया, आप फूड कूपन का यूज किस लिए कर सकते हैं, लंच खरीदने के लिए, डिनर खरीदने के लिए, तो एक स्पेसिफिक पर्पस है। आप अपने कैंपस में गए, फूड कोर्ट में गए, वहां फूड कॉन्ट्रैक्टर्स हैं, है ना, जिसको कंपनी ने ठेका दिया हुआ है कि आप जो है फूड प्रोवाइड करेंगे हमारी कंपनी के एम्प्लॉयज को। आप जाते हैं, उनको वो फूड कूपन दिखाते हैं कि ये पचास रुपए का कूपन मेरी कंपनी ने दिया है, मुझे इसके बदले में एक छोला भटूरा दे दो। तो आपने छोला भटूरा ले लिया, आपने खा लिया। तो इस तरह से क्या हुआ, ये एक प्रोसेस हुआ कि जहां पर कोई भी कैश इन्वॉल्व नहीं था, नो कैश, कहीं भी कैश का यूज नहीं हुआ, कहीं भी कांटेक्ट नहीं हुआ, फूड कूपन दिया और आपने खाना ले लिया, तो आपको जो बेनिफिट देना चाहती थी सरकार या जो कंपनी थी जो वो देना चाहती थी वो बेनिफिट भी उसने दे दिया, और जिस पर्पस के लिए देना चाहती थी वही पर्पस पूरा हुआ। अगर मान लीजिए वो आपको पचास रुपए के फूड कूपन की जगह पचास रुपए कैश में देती थी, तो आप क्या कहते छोड़ना यार, खाना कौन खाएगा, चल सिगरेट पी लेते हैं, चल यार कुछ और काम में लगा लेते हैं, यार टिकट खरीद लेता हूँ, आज मेट्रो का मैं कार्ड लाना भूल गया, मैं मेट्रो का टिकट खरीद लेता हूँ, ये पचास रुपए उसमें यूज कर लेंगे। बट क्योंकि आपको फूड कूपन दिया गया है तो आप इसका यूज किसी और चीज के लिए नहीं कर सकते हैं, आप जो है सिर्फ खाना खरीदने के लिए यूज कर सकते हैं, वो भी जो भी सर्विस प्रोवाइडर्स हैं उनसे। तो इसी तरह से जो है ये ई रूपी वर्क करेगा। ई रूपी क्या है? डिजिटल इंस्ट्रूमेंट है। तो ये किसकी फॉर्म में है? क्यूआर कोड या फिर एसएमएस के तौर पर एक एसएमएस स्ट्रिंग होगा जो कि आपके फोन पर भेजा जाएगा। तो सपोज कीजिए कि सरकार आज जो है तीन हजार रुपए की फर्टिलाइजर सब्सिडी देती है किसानों को, वो चाहती है कि ये तीन हजार रुपए जो है मैं डायरेक्टली ई रूपी के थ्रू जो है वो किसानों को दूं। अभी क्या होता है कि फर्टिलाइजर जो है किसान जो है वो जाकर के दुकान से खरीदते हैं, फिर वो दुकान वाला बताता है कि मेरी इतने की बिक्री हुई है, इतने जो है आ, कहना चाहिए इतने बैग्स जो है वो फर्टिलाइजर के बिके हैं। फिर सरकार जो है उसमें पैसा ट्रांसफर करती है, मार्केट प्राइस माइनस जो भी जिस भी रेट पर किसान को देता है उसके बीच में जो सब्सिडी होती है, सब्सिडी का मतलब क्या है, जो भी मार्केट प्राइस है फर्टिलाइजर का minus price at which farmers get fertiliser, तो इसके बीच का जो भी डिफरेंस है वो सब्सिडी देती है सरकार किसको, उस शॉपकीपर को जो कि फर्टिलाइजर बेच रहा है और उसके अकाउंट में पैसा ट्रांसफर करती है। सरकार चाहती है कि हम उस शॉपकीपर के अकाउंट में ट्रांसफर नहीं करेंगे, हम पैसा हम डायरेक्टली किसको देंगे, हम किसानों को देंगे जो कि रियल बेनिफिशियरीज हैं। लेकिन हम कैश नहीं देना चाहते, क्योंकि अगर कैश देंगे तो किसान हो सकता है उन तीन हजार रुपए का यूज किसी और पर्पस के लिए कर ले। तो सरकार चाहती है कि हम फर्टिलाइजर के लिए जो सब्सिडी देते हैं, जो तीन हजार रुपए हम देना चाहते हैं किसानों को, वो इसी पर्पस के लिए यूज हो कि वो सिर्फ फर्टिलाइजर खरीदे, तो वो ई रूपी का यूज करेंगे। वो एक क्यूआर कोड या एसएमएस स्ट्रिंग जो है उस पर्टिकुलर फार्मर के मोबाइल पर भेज देंगे। अब फार्मर किसके पास पहुंचेगा? सर्विस प्रोवाइडर, मतलब जो कि फर्टिलाइज सेल कर रहा है, फर्टिलाइजर को बेच रहा है, उसके पास पहुंचेगा। क्यूआर कोड दिखाएगा कि भैया देखो मेरे पास क्यूआर कोड है, हजार रुपए का क्यूआर कोड है, मुझे इसके बदले में एक बैग फर्टिलाइजर चाहिए। तो वो उसको दिखाएगा, उसके बदले में बैग जो है उसको फर्टिलाइजर का मिल जाएगा।
और सरकार क्या करेगी, अपने जो बैंक है, जो भी सरकार का बैंक होगा, उस बैंक के खाते में इक्विवेलेंट अमाउंट ऑफ रुपी जो है वो पहले से जमा करवा कर रखेगी, जितने क्या उसने वो कूपन दिया है, वो क्यूआर कोड बनवाया है। मान लीजिए तीन हजार रुपए का बनवाया है तो तीन हजार रुपए सरकार अपने पार्टनर बैंक में डिपॉजिट करवा देगी। जब किसान जाएगा, क्यूआर कोड दिखाएगा दुकानदार को, उसके बाद बैग ले लेगा फर्टिलाइजर का, तो वो तीन हजार रुपए बैंक से जो है शॉपकीपर के खाते में ट्रांसफर हो जाएंगे। तो इस तरह से क्या हुआ कि फर्टिलाइजर की जो सब्सिडी है वो डायरेक्ट यूटिलाइज हुई फार्मर ने, और फार्मर ने किसको यूज किया, किस चीज के लिए यूज किया, सिर्फ फर्टिलाइजर खरीदने के लिए ही वो यूज कर सकता था, और वही फार्मर यूज कर सकता था जिसके पास वो क्यूआर कोड या फिर एसएमएस स्ट्रिंग है। और जो पेमेंट है शॉपकीपर को वो भी रियल टाइम में हो गया कि जैसी क्यूआर कोड दिखाएगा बैंक से पैसा उसके अकाउंट में ट्रांसफर, और उधर फार्मर जो है अपना बैग लेके फर्टिलाइजर का जा सकता है। तो इस तरह से क्या होगा कि लीकेज भी नहीं होगा, जो बेनिफिशियरी है रियल बेनिफिशियरी को इसका फायदा मिलेगा, बीच में लीकेज नहीं होगा। अब फर्टिलाइजर किसी और ब्लैक मार्केटिंग के लिए यूज नहीं हो सकता है कि किसानों की जगह किसी और को दे दिया जाए और जो है सरकार से सब्सिडी क्लेम कर ली जाए। तो इस तरह से ई रुपी जो है वो वर्क करेगा सिंपल फूड कूपन्स की तरह। फीचर्स क्या होंगे ई रुपी के? डिजिटली कनेक्ट करता है किसको, सर्विस प्रोवाइडर को, जो भी स्पॉन्सर है उसको, और तीसरा जो भी बेनिफिशियरी है उनको। बीच में कहीं उनका कांटेक्ट नहीं होता है, उनको डिजिटली कनेक्ट करता है। पेमेंट आफ्टर ट्रांजैक्शन, पहले ही पैसा ट्रांसफर नहीं होगा, जब आप लेकर के जाएंगे क्यूआर कोड दिखाएंगे, जब आपकी ट्रांजैक्शन हो जाएगी तब पैसा जो है वो ट्रांसफर होगा उस शॉपकीपर के अकाउंट में। प्रीपेड, तो ये क्या देगा, ये फार्मर को मान लीजिए फर्टिलाइजर सब्सिडी देनी थी, तो सरकार ने पहली जो है ईयर के शुरू में जो है तीन हजार रुपए का क्यूआर कोड ट्रांसफर कर दिया, तो क्या होगा, अब प्रीपेड है, अब जब मन करेगा किसान का जो है वो जाकर के फर्टिलाइजर खरीद सकता है अपनी जरूरत के हिसाब से। तो एक टाइमली जो है पेमेंट हो गया उस सब्सिडी का, उस बेनिफिट का, और बेनिफिशियरी जो है वो अपने हिसाब से, अपनी जरूरत के हिसाब से उसको यूज कर सकता है। तो सिग्निफिकेंस क्या हुआ ई रुपी का, कि उसने, जैसे मैंने बताया, उसने लीकेज को रिड्यूस कर दिया, रियल बेनिफिशियरी तक जो है वो फायदा पहुंचा, और इसको साथ साथ जो प्राइवेट सेक्टर है वो भी यूटिलाइज कर सकता है। ये तो अब इंटरफेस बन गया है, ये जो क्यूआर कोड है, ये जो एसएमएस स्ट्रिंग है, ये तो एनपीसी है, National Payment Corporation of India ने क्रिएट कर दिया है। अब प्राइवेट सेक्टर भी चाहे तो वो अपने एम्प्लॉयज को कोई बेनिफिट देना चाहता है तो वो इस ई रुपी का इस्तेमाल कर सकता है। अब देखिए ई रुपी में दो चीजें जो हैं आपने देखी कि एक तो क्या है वो एक स्पेसिफिक पर्पस के लिए यूज हो रहा है, और ये रुपी नहीं है, ये कोई डिजिटल फॉर्म नहीं है रुपीज की, बट एक वाउचर है Which is backed by rupee. पचास रुपए का मान लीजिए वाउचर है तो इसकी वर्थ है, इसके पीछे पचास रुपए की गारंटी है कि आप पचास रुपए की कोई चीज खरीद सकते हैं जिस पर्पस के लिए वो दिया गया है। तो इस तरह से ई रुपी जो है वो सरकार को बहुत हेल्प करेगा कि वो जो भी अपनी सब्सिडीज देते हैं, जो भी बेनिफिशरीज को जो भी सब्सिडीज देना चाहते हैं, चाहे वो फर्टिलाइजर सब्सिडी हो, चाहे वो फूड सब्सिडी हो, या जो भी और वो देना चाहते हैं फायदे, वो उन तक पहुंचा सके। और ये भी वो उससे इंश्योर कर सकते हैं कि जो बेनिफिशरीज हैं वो उसी पर्पस के लिए उसको यूज करें जिस पर्पस के लिए वो सब्सिडी दी जा रही है। और सरकार का जो खर्चा है, जो ट्रांजैक्शन कॉस्ट है, वो भी सब रिड्यूस होंगी, टारगेट बेनिफिशरीज तक पहुंचेगा जो सब्सिडीज है, और सिर्फ रियल बेनिफिशरीज को मिलेगी, इसमें फर्जी लोगों को बेनिफिट्स नहीं मिल पाएंगे। तो ये सारे फायदे हैं ई रुपी के। Thank you so much friends, फिर से मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में और कुछ नए टॉपिक्स के साथ, कुछ ऐसे मुद्दों के साथ जो कि करंट कॉन्टेक्स्ट में चल रहे हैं। तब तक इस लेक्चर को देखिए और जो नोट्स हमने दिए हैं आपको इस लेक्चर के, उनको रिवाइज कीजिए। Thank you so much friends.